तो फाइनली सैमसेंग ने आज 7 अगस्त 2030 को जो 1UI 6.0 का बेटा अपडेट है एंडर वाइड 14 के साथ वो रोल आउट करना स्टार्ट कर दिया है तो आज के इस वीडियो के अंदर कम्प्लीट मैं जानकारी देने वाला हूं दोस्तों 1UI 6.0 अपडेट के रिलेटेड साथ मैं फर्स्ट लूक भी बताऊंगा तो लाइक कर दिजीगा इस वीडियो को साथी चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को जरूर से प्रेस कर दिजीगा नमस्कार दोस्तों मेरा नम है प्यूशर आप देख रहे हमारा यूट्यूब चैनल तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं तो सैमसंग न्यूज रूम से यहाँ पर बताया गया है कि सैमसंग ने 1UI 6.0 का जो बीटा अपडेट है वो इस 23 सीरीज के लिए रिलेज कर दिया है दोस्तों और यहाँ पर हमें फर्स्ट लूक भी देखने को मिल जा और क्विक पैनल हमें देखने को मिल जाता है दोस्तों और काफी सारे फीचर्स के साथ जो है वो इसे सैमसंग ने रिलीज किया है तो यहाँ पर जो है वो एक नया नोटिफिकेशन पैनल काफी समय के बाद सैमसंग ने रिडिसेंग किया है 1UI 3.0 में हमें ट्रास्पेरेंट नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिला था उसके बाद सैमसंग ने अब जो है वो चेंज किया है और काफी सारे फीचर्स और चेंजके के साथ सैमसंग इसको रिलीज किया है हालाग्य अभी कुछ ज़़ादा फीचर्स सामने नहीं आए हैं अभी सिर्फ जो नोटिफिकेश वीडियो बहुत ही जल्द लाऊंगा दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा मैं मिलता हूँ आप से नेक्स्ट वीडियो में जैहिंद वन्दे मात्रम